नमस्कार, मां मीना शर्मा, सलाहकार सिंधी भाषा, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान एवस मां तव्हांजो स्वागत करां थी। अॼु वक़्तु आहे उच्चतर माध्यमिक पाठ्यक्रम सिंधी भाषा जो। असां सबक खयो आहे सबक पंजों Nai Kavita। हिन खां अॻु तव्हां सिंधी शहर जी टी मूर्ति ऐं चूंड सिंधी कवियुनि जूं कविताऊं पढ़ी चुका आहियो, जंहिंमें कविता जूं सिनफ़ूं बैत, ग़ज़ल, गीत, दोहा, रुबाई वग़ैरह बाबति ॼाणी चुका आहियो। हिन सबक में Nai Kavita जो अभ्यास कंदासीं। जॾहिं जज़्बात जो छोह वज़न वारी कविता जा बंधन तोड़े आज़ाद नमूने छुलण लॻो, तॾहिं Nai Kavita जो जनम थियो। हिन में काफ़िए, रदीफ़ ऐं बहर वज़न जी पाबंदी कोन्हे। रवाज़ी तरह ॾिसबो त Nai Kavita सवले में सवली लॻंदी। बसि कंहिं ख़याल खे विरहाए सिटूं भञी उन्हनि खे हेठि मथे करे हिक ॿिए जे हेठां रखणो आहे। पर गहराईअ सां जांचबो त Nai Kavita लिखणु ॾुखियो अमल आहे। हिन में नओं ज़हन, नई होशमंदी, शौर जी बुलंदी ऐं गहराई ऐं नओं अंदाज़ हर कंहिंजे वस जी कोन्हे। हिंद में हिंद में Nai Kavita हिकु सैलाब जीअं आई। ग़ज़ल खे छॾे शाइरीअ जूं सभु सिनफ़ूं ॼण रोड जे कंहिं किनारे थमजी वयूं। वीहीं सदीअ जे सतें ॾहाके जे हिन सैलाब केतिरा कवि पैदा कया। एम कमल, अर्जुन शाद, हरीश वासवाणी, आनंद खेमाणी, वासुदेव मोही, नामदेव ताराचंदानी, बृजमोहन, प्रेम प्रकाश वग़ैरह। मक़सदु छा आहे असांजो इन सबक खे पढ़ण जो? हिन सबक खे पढ़ण खां पोइ तव्हीं रवायती ऐं Nai Kavita में रवायती ऐं Nai Kavita में फ़र्क़ु सम्झी व्याख्या करे सघंदा। Nai Kavita जे ख़ूबियुनि जो बयानु करे सघंदा। Nai Kavita में कमु आयल अलंकारनि खे सम्झी वर्णन करे सघंदा। कवीअ बाबति ॼाण हासिल करे सघंदा। कुझु शख़्सी हरीश वासवाणी जंहिंजो जनम थियो उणिवीह सौ चालीह ईस्वीअ में। हिन सबक में एवज़ी तौरु तव्हां हरीश वासवाणी जी कविता पढ़ंदा। हीअ जदीद युग जी कविता आहे, जंहिंमें रचनाकार पंहिंजे भावना पंहिंजे भावनाउनि जो इज़हार ڪرڻ لاءِ لفظن ۽ گرامر جي مختلف قسمن جو آڌار وٺي ٿو. هو اهو سنديش ڏيڻ چاهي ٿو ته اسين ڀاشا جي سگهه کي سڃاڻي هڪ آدرش سماج لاءِ ڪارائتن عناصرن جي کوجنا ڪري سگهون. اچو ته سبق پڙهون ٿا. منهنجي هٿن مان شبد ڇڻي ويا آهن. خزان جي ڪنهن ڪنگال وڻ وانگر. صفتون سڙي ويون آهن. ڪنهن لاءِ ڪتب آڻيان؟ اسم خاص جون خاصيتون پڻ ختم ٿي چڪيون آهن. اسم عام آهن جن سان مون کي نفرت آهي. هڪ ضمير آهي. ٻين کي ياد ڪرڻ جي ڪنهن کي فرصت آهي؟ ڪي فعل آهن، ناڪاري، سوالي، متحدي. خالي فعلن جو بوجهه ڍوئي، خالي فعلن جو بوجهه ڍوئي ضمير ٿڪجي پيو آهي ۽ چئني طرفن حرف ندا جي حالت وڃي بچي آهي. هن कविता जो उनवान आहे कुझु शख़्सी। अॼु जी भॼ भॼां वारी ख़ुदगर्ज़ दुनिया में शख़्स जी हालत बयानु कंदड़ हिन कविता में कवि चवे थो, मुंहिंजे मन जे मुंझारे खे माँ लफ़्ज़नि में बयानु नथो करे सघां। लफ़्ज़ ईअं हथनि माँ छणी विया आहिनि ॼण सरव जी मुंद में पन छणी वियल को ॾोहड़ो वण हुजे। बदिलंदड़ समाज में घणनि क़िस्मनि जूं हालतूं पैदा थियूं आहिनि, जिन जे इज़हार लाइ कवि नवां लफ़्ज़ तलाशे थो। ग्रामर जे लफ़्ज़नि खे विस्तार खे सम्झी सम्झाए थो। हू हालतुनि माँ असंतोष थो ज़ाहिर करे। मतिलबु जेकी हालतूं हली रहियूं आहिनि हुनखे ग्रामर्स जे लफ़्ज़नि सां सम्झाए थो ऐं ख़ुशि कोन्हे उहा। उन्हनि में तब्दीली उहा चेंज करणु चाहे थो, बदिलणु चाहे थो। जीवन जो जेको सच आहे हुनखे तलाशे करे ज़ाहिर करे थो। सुठा इंसान हुआ, सुठाई हुई त उन्हनि लाइ घणेई सिफ़तूं कमु आणींदो हुउसि। सिफ़तूं यानी कि कंहिंजी ख़ूबी ॿुधाइण। त उहो चए पियो कि जॾहिं सुठा इंसान हुआ, सुठाई हुई त उन्हनि लाइ सिफ़तूं यूज़ कंदो हो, कमु आणींदो हो। पर अॼु उहे माण्हू ई आहिनि त सिफ़तूं बि सड़ी वयूं आहिनि। अॼु सुठाई कोन्हे।
पहिरें सुठाई हुई त सिफ़तूं बि कमु आणींदो हो। अॼु सुठाई कोन्हे, माण्हू कोन्हनि अहिड़ा सुठा त सिफ़त ग्रामर जो जीअं माँ ॿुधायो हिकु क़िस्म आहे जेको इसम ज़मीर जा गुण ऐं अवगुण ॿुधाईंदो आहे। इसम जा ॿ क़िस्म इसम ख़ासि ऐं इसम आम खां खेसि नफ़रत आहे। मतिलब हर कंहिं माँ निराश ई न बदज़न न बदज़न थी चुको आहे। बसि ज़मीर माँ यानी ख़ुदि ई वञी बाक़ी बचियो आहे। ॿियनि खे यादि करण जी कंहिंखे फ़ुर्सत ई न आहे। अलबत दुनिया में कमु त करिणा पवनि था त उहे नाकारी, सवाली ऐं मुतअद्दी फ़ैलनि जो ॿोझ ढोए हू थकिजी पियो आहे। चौधारी यानी हर तरफ़ बसि हर्फ़ निदा जी हालत बची आहे। हर्फ़ निदा बि ग्रामर जो क़िस्म आहे जंहिंमें मन जा भाव, ख़ुशी, ग़म, अजब, दुख वग़ैरह ॿुधाया वेंदा आहिनि। जीअं असां इस्तेमालु कंदा आहियूं न वाह वाह, हाय, अरे, अच्छा वग़ैरह जॾहिं असां अजब में, ग़म में या ख़ुशी में हूंदा आहियूं त उहा आहे हर्फ़ निदा। तव्हां ॾिठो त हिन कविता में न वज़न, न काफ़िया, न संगीत आहे। अलंकार बि नए नमूने फ़क़ति ग्रामर जे लफ़्ज़नि इसम, ज़मीर, सिफ़त, फ़ैल, हर्फ़ निदा जा कमु आंदा विया आहिनि। पर अकेलो ख़ुदि लाइ जीअंदड़ इंसान कविता पढ़ण खां पोइ हूबहू साबिया थी थो साम्हूं अचे। संबंधनि में सिक, प्यार कोन बचियो आहे त सिफ़तूं बि इस्तेमालु न थियण करे सड़ी वयूं आहिनि। हाणे रिश्तनि में प्यार ई कोन्हे, सिक ई कोन्हे माण्हुनि जे अंदरि त त सिफ़तुनि जी ज़रूरत ई कोन्हे त चए थो सिफ़तूं ई सड़ी वयूं आहिनि। पर माण्हू निकमो बणी त कोन वेही रहंदो, क़िस्मे क़िस्मे जा कमु त कंदो रहे थो। हाणे कमु त करे थो न माण्हू। कुझु सवाल आहिनि, नंढा सवाल, हिन जा जवाब तव्हां पाण ई ॻोल्हे लिख। पहिरियों सवाल आहे, कवीअ जे हथनि माँ कंगाल वण वांगुरु छड़ी विया आहिनि। गुल, फल, शब्द, अखर। ॿियो सवाल आहे, कवीअ खे कंहिंखां नफ़रत आहे? इसम आम, इसम ख़ासि, इसम आम ऐं इसम ख़ासि, इसम ज़ात। टियों सवाल आहे, हिकु ज़मीर कहिड़ो आहे? जंहिंजी ॻाल्हि कई वई आहे न कविता में, तूं, हीअ, असीं ऐं माँ।
हाणे Nai Kavita जे बारे में कुझु ॿियो ॼाणो था। Nai Kavita रवायती शाइरीअ वारे मिठास, रेशमी उणत, लय, संगीत ऐं लफ़्ज़नि जी नरमीअ खे पुठी ॾेई हली। नवनि ऐं अॻु इस्तेमालु न थियल मौज़ूअनि खे नओं इज़हार मिलणु लॻो। इंसान जी मजबूरी, निरासाई, अकेलाई, बेमुंडाई Nai Kavita में इज़हार पाइण लॻी। समाजी, सियासी ऐं माली दॿाव, तनाव ऐं परेशानियुनि जे इज़हार सबबु शाइरीअ जी सूरत बदिलजी वई। सही माना में Nai Kavita ज़िंदगीअ सां विज्ञान असांजे शरीर लाइ सवे सहूलियतूं बराबरि पैदा कयूं आहिनि, पर उन्हनि माँ पैदा थियल डप, ताण, शक, अविश्वास जी बीमारीअ इंसान खे निहोड़े छॾियो आहे। ग़ैर सलामतीअ जे अहसास इंसान खे ज़हनी तौरु कमज़ोर ऐं निसतो बणाए छॾियो आहे। Nai Kavita में सियासी तंज़, रवायत खां बगावत जा सुर, अनास्था तंज़, ईश्वर बाबति जुदा सोच जो इज़हार, सिंध जी सोरणी, जलावतनीअ जो अहसास जहिड़ा मौज़ू मिलनि था। Nai Kavita में नवा नवां लफ़्ज़, उन्हनि जो मफ़हूम, नयूं तशबीहूं यानी कि मुहावरा, इस्तिआरा मिलनि था। टां टां, हींग, गटर, ढूंढ जहिड़ा खुहरा लफ़्ज़ मिलनि था। तव्हां हिंदीअ जूं नई नऊं कविताऊं पढ़ी उन्हनि जी भेट सिंधी Nai Kavita सां करे सघो था। शाइरीअ जे हर सतह ते हयत यानी फॉर्म, चाहे मवाद जे लिहाज़ सां नवां अरमान, नयूं ज़मीनूं खलकणियूं पयूं। रचना तॾहिं ई ज़िद्दत जिद्दत जी हक़दार बणी जॾहिं उनजी जाइज़गी साबित थी। उन जीवन जे हुन जीवन जे नयुनि ललकारनि खे नए नमूने पेश करे नई ताज़गी आंदी। त हिन कविता खां तव्हां छा सिखिया? हिन कविता माँ तव्हीं Nai Kavita जी पेशकश बाबति सम्झी सघिया। कवि मन जी हालत जो इज़हार नथो करे सघे, संदसि शब्द छणी विया आहिनि। कंगाल वण ऐं ग्रामरी लफ़्ज़नि जो अलंकार जे रूप में नए नमूने इस्तेमालु सम्झी सघ। ॾिसो तव्हांजे स्क्रीन ते हिकु चार्ट सवाल अची सघे थो। Nai Kavita जो भाव पक्ष लिखो या Nai Kavita में कहिड़ा कला पक्ष आहिनि, कुझु रोशनी विझो। त हिकु हिकु तरफ़ भाव पक्ष खाॿे पासे आहे। भाव यानी कि भावनाऊं, भाव।
अॼु जे शख़्स जी हालत जो बयानु कयल आहे। रिश्तनि जी हालत कंगाल वण मिसल आहे, जीअं वण में सभु पन छड़ी विया हुजनि। इस्म आम खां नफ़रत आहे, सिफ़तुनि जो सड़ी वञणु, जीअं असां डिस्कस कयोसीं। कला पक्ष में भाषा जी ख़ूबसूरती, भाषा जी ख़ूबसूरती लाइ ग्रामरी लफ़्ज़नि ज़रिए ख़ूबसूरती आंदी वई आहे, जीअं इस्मनि जो इस्तेमालु कयो वियो आहे, ज़मीर, सिफ़त, फ़ैल, हर्फ़ निदा, इन्हनि खे विझी भाषा ख़ूबसूरत ठहे थी, भाषा जी जो कला पक्ष हिकु सुहिणो बणिजी पवे थो। हरीश वासवाणी जी जिन्हनि जी इहा कविता लिखियल आहे, उन्हनि जो जनम थियो ॿावीह नवंबर उणिवीह सौ चालीह ईस्वीअ में ऐं सुर्गवास थियो तेरहं अप्रैल ॿ हज़ार तेरहं में। हिननि जो Nai Kavita में हिकु वॾो नालो आहे। सिंधीअ में Nai Kavita खे स्थापित करण जो शर्फ़ बि हिन खे आहे। संदसि मजमूए मजमूए जो उनवान आहे चालीह छिहतरि, इन पुठियाँ बि नई सोच आहे। हरीश वास हाणे ॾिसो इहा पढ़णु बि तव्हांजे लाइ ज़रूरी आहे। जीअं अॻे तव्हां कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम ॾींदव त इहा सवाल बि अची सघे थो की कंहिंजे कविता जो उनवान चालीह छिहतरि आहे, त तव्हां पढ़ियो हूंदो त तव्हांखे यादि हूंदो न हरीश वासवाणी जी। इन पुठियाँ बि नई सोच आहे। हरीश हरीश जो जनम उणिवीह सौ चालीस में चालीह में थियो, इन करे चालीह ऐं जंहिं साल में किताब छपियो उणिवीह सौ छिहतरि में, हिन जे कविताउनि में इज़हार ऐं मौज़ूअ ॿिन्ही ख़यालनि खां निरालप मौजूदु आहे। संदसि किताब आहिनि चालीह छिहतरि कविताऊं, चालीह अस्सी कहाणियूं, चालीह चौरासी तनक़ीद, ज़ीरो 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 गॾियल रचनाऊं, मुखामेलो वॾो इंटरव्यू उणिवीह सौ ॿाहठि ईस्वीअ खां उणिवीह सौ पंजानवे ईस्वीअ ताईं लगातार लिखियाईं। पोइ तन्हाई पसंदि बणिजी सामाजिक सरगर्मियुनि सरगर्मियुनि में खां कटिजी वियो। फ्रेंच अदीबनि अल्बर्ट कामू ऐं जान पाल सात्रे जो असर होसि। बुद्ध धर्म जो पोइलॻ बि बणियो। बुद्ध खे मञींदे पछाड़ीअ ताईं हिमाचल प्रदेश जे धर्मशाला में वेंदो रहियो। आलोचना जे किताब चालीह चौरासी ते खेसि उणिवीह सौ सतासी ईस्वीअ में साहित्य अकादमी अवार्ड मिलियो। इहा जेका सबक आहिनि, नंढियूं नंढियूं शयूं यादि रखण जीअं आहिनि, जीअं हरीश वासवाणीअ खे कहिड़ी किताब ते अवार्ड मिलियो ऐं कंहिं अवार्ड ॾिनो, साहित्य अकादमी ॾिनो उणिवीह, त इहा सवाल बि अची सघनि था। साहित्य अकादमीअ जे सलाहकार कमेटीअ जो मेंबर बि रहियो। ॿ हज़ार तेरहं ईस्वीअ में रचना, कूंज ऐं सारंग रसालनि मथसि ख़ासि अंग शाया कया।
सिखण जा नतीजा यानी यानी कि लर्निंग आउटकम। पंहिंजे माहौल ऐं आज़मूदनि ते पंहिंजी आज़ाद ऐं चिटी राहे राय ज़ाहिर कनि था। मतिलबु इहा तव्हां पढ़ी करे पूरो छा छा सिखी विया। नयूं रचनाऊं पढ़ी उन्हनि ते पंहिंजे साथियुनि सां ॻाल्हि ॿोल कनि था। कविता खे पंहिंजी सम्झ जे आधार ते नए रूप में पेश कनि था। सिंधी भाषा ऐं कविता जी रवायत खे सम्झी, लिखी, ॻाल्हाए ऐं वीचारनि जी ॾे वठि ज़रिए इज़हार कनि। कुझु सवाल डिस्कस करे वठूं था अची सघनि। जीअं कुझु शख़्सी कविता जो सार पंहिंजनि लफ़्ज़नि में लिखो त पंहिंजनि लफ़्ज़नि में तव्हां ॿुधाई सघो था की हरीश वासवाणी जी हिन कविता जा कवि आहिनि, उन कहिड़े नमी नमूने Nai Kavita जो Nai Kavita जो जनम कयो, Nai Kavita लिखणु शुरू कयो ऐं कहिड़ा कहिड़ा इस ग्रामर जा लफ़्ज़ इन कविता में इस्तेमालु कयल आहिनि ऐं कंहिंसां भेट कई वई। पोइ ॿियो सवाल आहे कुझु शख़्सी कविता में कवीअ ग्रामरी लफ़्ज़नि जो इस्तेमालु कहिड़ी रीत कयो वियो आहे, त ॿुधाए सघो था हर्फ़ निदा जी हालत जे बारे में सिफ़तूं, इस्म आम, इस्म ख़ासि, इहा सभु इस्तेमालु कयल आहे न, त कंहिंसां कंहिंसां भेट कई वई आहे। टियों सवाल आहे कुझु शख़्सी कविता में कवि छा थो चवणु चाहे, त इहे भाव की सिफ़तूं सड़ी वयूं आहिनि, सुठाई कोन्हे, इहा ई सभु पढ़ियोसीं न, त इहा ई लिखणो आहे। चौथो फ़ैल जा कहिड़ा क़िस्म आहिनि, फ़ैल जा क़िस्म बि ॿुधायल आहिनि। पंजों हर्फ़ निदा जी परिभाषा लिखंदे उनजा मिसाल ॿुधायो, इहा बि तव्हांजे सबक में मौजूदु आहे। हर्फ़ निदा जी जॾहिं अजब, ख़ुशी, गम में वाह वाह, अड़े, अला, त इहा शब्द मिसाल था। पोइ छहों सवाल आहे इस्म जी परिभाषा लिखी में तफ़ावत यानी फ़र्क़ु ॿुधायो। इस्म तव्हां तव्हां नएं दर्जे में माध्यमिक भाषा में बि पढ़ियो आहे, माध्यमिक पाठ्यक्रम में, त उन्हनि जी परिभाषा लिखी कुझु मिसाल ॾेई सघो था। त मूंखे लॻे थो सबक तव्हांखे सम्झ आयो हूंदो, ॾाढी सवली भाषा में सबक लिखियल आहे। त अॼु जे लाइ महिरबानी।